आगे बढ़ेंगे जहाँ पर हर्याणा का बजट सेशन शुक्रवार दुपहर दो बज़े से शुरू होगा सत्र को लेकर पक्ष और विपक्ष दोनों तयार हैं तो दूसरी तरफ इस सेशन का शेडियूल भी आ चुका है हर्याणा की बजट सत्र के लिए हर्याणा वासियू का इंतजार अब खत्म होने वाला है क्यूंकि 24 घंटों से भी कम वक्त के बाद हर्याणा का बजट सत्र शुरू हो जाएगा बजट सत्र के शुरू होने से पहले जनता टीवी की टीम विधान सभाय स्पीकर से खास बात करने पहुची और विधान सभाय स्पीकर ने जनता टीवी पर बात करते हुए बताया कि हर्याणा का बजट सत्र पांच मार्च से शुरू होगा और 16 मार्च तक चलेगा हर्याना विधान सभा स्पीकर ग्यांचन गुपता ने ये भी बताया कि बजट किस दिन पेश होगा दरसल हर्याना विधान सभा के सत्र के दौरान बजट 10 मार्च को पेश किया जाएगा हर्याना विधान सभा का शिडिूल आ चुका है पांच मार्च दौपैर दो बज़े से शुरू होने वाली सदन की कारवाही 16 मार्च तक चलेगी लेकिन इस सत्र में क्या कुछ खास होगा और क्या है इस बजट सत्र का शिडिूल ये जानना भी जरूरी है दरसल 5 मार्च से शुरू होगा विधान सभा का बज़ट सत्र दौपैर दो बज़े से शुरू होगी सदन की कारवाही राजिपाल के अविबाशन से होगी सत्र की शुरूराद 8 मार्च को राजिपाल के अविबाशन पर होगी चर्चा 10 मार्च को पेश किया जाएगा हर्याना का बजट हर्याना के सीएम बतोर विक्त मंत्री पेश करेंगे बजट 12 मार्च को विधान सभा में बजट पर होगी चर्चा 15 मार्च को विधान सभा में सीएम मनोहर लाल का भाशन हर्याना विधान सभा के बजट सत्र का पूरा शिडियूल यही है और इसी शिडियूल के मताबिक सरकार और विपक्ष दोनों को अपनी रणनीती तै करनी है लेकिन जिस तरह विपक्ष सरकार को घेड़ने की तैयारी कर रहा है और सरकार विपक्ष को उसी के सवालों का जवाब देने की तैयारी में है इससे इतना तो तै है कि ये सत्र हंगामेदार रहने वाला है चंडिगर से पवंच सिवर की रिपोर्ट